सभी दोस्तों को जय हिंद, वंदे मातरम। तो दोस्तों काफी सारे स्टूडेंट मैसेज किए कि भाई क्या सच में बीएसएफ हेड कांस्टेबल में नई भर्ती आने वाली है। तो दोस्तों आइए इस वीडियो में हम जानते हैं कि बीएसएफ एचसीएम में क्या सच में नई भर्ती आने वाली है। तो दोस्तों इस वीडियो में हम आप लोगों को सारी चीजें बताने वाले हैं कि नई भर्ती जो है वह कब तक आएगी 2024 की, साथ ही पोस्ट की जो संख्या है क्या 345 प्लस रहने वाला है। और दोस्तों यदि यहाँ पर उम्र की बात करें तो 12वीं पास और 18 से लेकर 25 साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। तो काफी सारे स्टूडेंट ने हमें ये क्वेश्चन किया जो बीएसएफ में किसी और नई भर्ती का इंतजार कर रहे हैं। तो दोस्तों संपूर्ण जानकारी हम आप लोगों को देने वाले हैं। इस भर्ती को लेकर ऑफिशियल अपडेट क्या है, भर्ती कब तक आएगी, किस दिन आएगी, ऑनलाइन अप्लाई कब से शुरू होगा, सिलेक्शन प्रोसेस इस भर्ती में क्या रहता है, सारी चीजें हम दोस्तों आप लोगों को इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर देख लेते हैं कि भाई बीएसएफ एचसीएम में जो नई भर्ती जो 2022 के लिए जो, जो 2023 में आई थी, आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं कुल 312 पोस्ट था हेड कांस्टेबल मिनिस्ट्रियल में, जिसमें यूआर में एक सौ चौवन, ईडब्ल्यूएस में इकतालीस, ओबीसी में पैंसठ, एससी में अड़तीस और एसटी में कुल 14 पोस्ट था। यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। और यहाँ पर देख लीजिए एएसआई स्टेनोग्राफर में केवल 11 पोस्ट था और एएसआई स्टेनोग्राफर में केवल एसटी के लिए पोस्ट आया था केवल 11। तो दोस्तों हम आप लोगों को सबसे पहले एक बात आप लोग कमेंट में बता दीजिए कि कौन-कौन अभ्यर्थी बीएसएफ एचसीएम की तैयारी कर रहे हैं इस वक्त एचसीएम की, कमेंट करके बता दीजिए। अब देख लीजिए कि जान लीजिए कि भाई बीएसएफ एचसीएम हो, सीआरपीएफ एचसीएम हो, आईटीबीपी एचसीएम हो, कोई भी एचसीएम की भर्ती हो, उसमें कौन अभ्यर्थी सेलेक्ट होता है, आज हम आप लोगों को वह भी इस वीडियो में बताने वाले हैं कि कौन बच्चे इसमें सिलेक्शन लेता है, चाहे 300 पोस्ट हो, 400 पोस्ट हो या 500 पोस्ट हो, कौन अभ्यर्थी सिलेक्शन लेता है। यदि आपको इस भर्ती में सिलेक्शन लेना है तो इसके लिए क्या करना पड़ेगा वह भी इस वीडियो में हम आप लोगों को बताने वाले हैं। तो यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, यदि दोस्तों बीएसएफ एचसीएम की हम सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो बीएसएफ एचसीएम में जिस तरह से देख लीजिए दो हज़ार बाईस, दो हज़ार बाईस में की जो भर्ती जो 2023 में आई थी फर्स्ट फेज में, उसमें क्या था दोस्तों, फिजिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। समझ गए दोस्तों, फर्स्ट पेज में क्या था, फिजिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन। जो अभ्यर्थी फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन क्वालिफाई किए उसको रिटेन एग्जामिनेशन के लिए बुलाया गया। जो अभ्यर्थी रिटेन एग्जामिनेशन क्वालिफाई किए उनको बुलाया गया शॉर्ट, शॉर्ट लिस्टेड एएसआई के लिए, typing speed head constable ministerial और डिटेल मेडिकल एग्जामिनेशन। समझ गए दोस्तों, यदि बात करें BSF HCM की, तो दोस्तों BSF HCM की जो नई भर्ती आती है उसमें दोस्तों आप लोगों को तीन प्रोसेस से गुजरना पड़ेगा। पहले आप लोगों को फिजिकल होगा और डीवी होगा, समझ गए। दूसरा प्रोसेस में आप लोगों को क्या होगा, दूसरा प्रोसेस में आप लोगों की एग्जाम होगा, एग्जाम ऑनलाइन होता है। तीसरा प्रोसेस में आपका टाइपिंग होगा और मेडिकल होगा, समझ गए दोस्तों। तो कुल तीन प्रोसेस से आप लोगों को गुजरना पड़ता है BSF HCM की भर्ती में। तो दोस्तों देख लीजिए दोस्तों, सबसे पहले एक चीज जान लीजिए, यहाँ पर इस वीडियो के जितने भी अभ्यर्थी देख रहे होंगे भाई आप लोग एक, एक चीज समझ लीजिए। और दोस्तों जैसे कि हम आप लोगों को बार बार वीडियो में बताते हैं कि दोस्तों यदि आप लोग BSF HCM की जो भर्ती के लिए आप लोग तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों आप लोगों को बता दें BSF HCM की भर्ती में सबसे ज्यादा बच्चे जो रिजेक्ट होते हैं वह होता है क्या, टाइपिंग, समझ गए। सबसे ज्यादा बच्चे जो रिजेक्ट होते हैं, डिस्क्वालीफाई होते हैं, फिजिकल पास, समझ गए, एग्जाम में अच्छा स्कोर किया हुआ, अच्छा स्कोर, ऐसा स्कोर कि उसको कहीं से भी वो भर्ती से बाहर नहीं निकल सकता है, कितना भी कटअप जाए, इतना स्कोर करके। लेकिन जब वो टाइपिंग में जाते हैं तो भाई टाइपिंग में क्या हो जाते हैं, फेल। तो दोस्तों यदि आप लोग BSF HCM की तैयारी करना चाहते हैं, BSF HCM का जॉब का आपका सपना है किसी में, तो दोस्तों आपको सबसे पहले तो आप तैयारी कीजिए। सबसे पहले दोस्तों आप एग्जाम की तैयारी कीजिए, एग्जाम की। और बता दें दोस्तों एग्जाम बारहवीं लेवल का होगा, बारहवीं लेवल का एग्जाम होता है और इसमें 18 से लेकर 25 साल के बच्चे अप्लाई करते हैं। ओबीसी को 3 साल छूट मिलता है और एससी और एसटी को 5 साल का और ओबीसी को यहाँ पर 3 साल का छूट मिलता है। तो दोस्तों सबसे पहले आप लोग एग्जाम की तैयारी कीजिए और एग्जाम के बाद जो आपका मेन फोकस होना चाहिए वह होना चाहिए टाइपिंग। दोस्तों आप एग्जाम की तैयारी 2 से 3 से 4 महीने में कर सकते हैं, 2 से 3 से 4 महीने में कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आप लोगों को जो टाइपिंग है इस भर्ती में BSF HCM में टाइपिंग, वह आपको दोस्तों समझ लीजिए लंबा लॉन्ग टाइम आपका प्रैक्टिस होना चाहिए, वही अभ्यर्थी सक्सेसफुल हो पाते हैं टाइपिंग में। और बीएसएफ प्लेसमेंट में जो सिलेक्शन लेता है वह अभ्यर्थी जिसका टाइपिंग लॉन्ग टाइम का प्रैक्टिस होता है, लॉन्ग साल 2 साल 3 साल का जिसका प्रैक्टिस बना रहता है, वही अभ्यर्थी इसमें सिलेक्शन लेते हैं। लेकिन टाइपिंग के साथ आपको पढ़ना भी पड़ेगा, एग्जाम की भी तैयारी करनी पड़ेगी। तो दोस्तों आप लोगों को बता दें कि BSF HCM की भर्ती की यदि बात करें दोस्तों, तो दोस्तों अभी मतलब विभाग के तरफ से इसको लेकर कोई सूचना अभी नहीं सामने निकल कर आई है। और जो BSF HCM का जॉब कर रहे हैं उनसे भी हमने पता करने की कोशिश की तो उनका कहना है कि इस भर्ती को लेकर अभी ऑफिशियल कोई सूचना नहीं है, लेकिन भर्ती आएगी। समझ गए दोस्तों, सूचना अभी कोई नहीं है, इस भर्ती को लेकर अभी कोई सूचना नहीं है, लेकिन दोस्तों भर्ती आएगी और हो सकता है भर्ती दोस्तों आप लोगों को अक्टूबर नवंबर दिसंबर के माह में ये भर्ती देखने को मिल सकती है BSF HCM की, उससे पहले भी, लेकिन अक्टूबर नवंबर दिसंबर के माह में ये BSF HCM की भर्ती आप लोगों को देखने को मिल सकती है और वह भर्ती होगी 2023 की। समझ गए दोस्तों, वह भर्ती किसकी होगी तो 2023 की भर्ती होगी और भर्ती आएगी ये 100% कंफर्म है। लेकिन दोस्तों अभी आप लोगों को कुछ 2-3 महीने ये भर्ती नहीं आने वाली है, अक्टूबर नवंबर दिसंबर तक ये भर्ती आप लोगों को आने वाली है। पोस्ट की जो संख्या है 345 प्लस आप लोगों को इस बार पोस्ट की संख्या आने वाली है। समझ गए दोस्तों। तो दोस्तों तैयारी में लग जाइए। हम आप लोगों से बस इतना ही बोलेंगे कि यदि आप बीएसएफ में हेड कांस्टेबल में जॉब करना चाहते हैं, सिलेक्शन लेना चाहते हैं, तो आप टाइपिंग पर फोकस कीजिए। यदि आप टाइपिंग पे फोकस करते हैं, टाइपिंग पे सबसे ज़्यादा समय देते हैं, तो भाई सीआरपीएफ में भर्ती आती है, इसके बाद आईटीबीपी में आती है, इसके बाद एचसीएम में, सीआईएसएफ में आती है, एसएसबी में आती है। दोस्तों इस सब में एचसीएम में ज़्यादातर बच्चे फेल होते हैं वह होते हैं टाइपिंग में। तो दोस्तों आप एग्जाम की भी तैयारी कीजिए, एग्जाम का जो लेवल होता है वह बारहवीं प्लस होता है, और आप टाइपिंग का, इस दो चीज़ का तैयारी आप करते रहिए। यदि आप सोचते हैं कि चलो हम कर रहे हैं कांस्टेबल की तैयारी और एचसीएम में डाल देंगे और सिलेक्शन ले लेंगे, तो भाई इससे नहीं होगा। यदि आप एचसीएम में जाना चाहते हैं तो भाई टाइपिंग पे और एग्जाम पे आपको फोकस करना पड़ेगा। भर्ती आएगी 2023 की जो है नई भर्ती 2024 में आएगी, ये कंफर्म है। 345 प्लस पोस्ट रहने वाला है। लेकिन दोस्तों भर्ती हो सकता है अक्टूबर नवंबर दिसंबर तक आप लोगों को ये भर्ती दिखने को मिल जाए। अगस्त में भी आ सकता है, लेकिन सितंबर अक्टूबर नवंबर के बीच में भर्ती आने वाली है। तो तैयारी में लगे रहे। जैसे इसको लेकर कोई अपडेट या कोई सूचना सामने निकल कर आती है तो हम आप लोगों को वीडियो बनाकर बता देंगे। लेकिन दोस्तों पल पल के अपडेट के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। लेकिन दोस्तों इस वीडियो को मजाक में ना ले। दोस्तों भर्ती आएगी, बीएसएफ में आप लोगों को एचसीएम की भर्ती देखने को मिलने वाली है। समझ गए दोस्तों, यहाँ पर देख लीजिए 345 पोस्ट रहने वाला है। और यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पर बारहवीं पास बच्चे 18 से 25 साल के बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। और देख लीजिए यहाँ पर यूआर के लिए, ईडब्ल्यूएस के लिए, ओबीसी के लिए, एससी एसटी के लिए भर्ती सामने निकल कर आती है। तो तैयारी में लगे रहे और आपको मेन फोकस होना चाहिए टाइपिंग पर और एग्जाम पर, क्योंकि भाई सेकेंड फेज में एग्जाम है, पहले फिजिकल है, फिजिकल होगा, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होगा, इसके बाद आप लोगों की एग्जाम होगा, एग्जाम के बाद आप लोगों का टाइपिंग होगा। लेकिन टाइपिंग में ही बच्चे सबसे ज्यादा रिजेक्ट हो जाते हैं। तो समझ गए दोस्तों, इसी प्रकार की जानकारी के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम, बेस्ट ऑफ लक।